Hello everyone, welcome to class 11 geography. हमारा बुक 2 चल रहा है India Physical Environment और चैप्टर 3 है Drainage System। यहाँ पर हम देख रहे हैं रिवर रिजाइम्स क्या होती है। अब रिवर रिजाइम का मतलब क्या होता है, आप एक तरीके से देखिए कि जो पैटर्न है फ्लो ऑफ वाटर का एक रिवर चैनल में एक ईयर में उसको रिजाइम बोला जाता है। यानी कि एक पर्टिकुलर साल में, एक पर्टिकुलर ईयर में कोई एक नदी जो है कितना, कहाँ से, क्या पैटर्न में फ्लो करेगी, वो रिवर रिजाइम कहलाता है। अब ऑब्वियस सी बात है जो हिमालयन रिवर्स हैं वो अलग ही फ्लो करेंगी और जो हमारी अदर रिवर्स हैं, पेनिनसुलर रिवर्स हैं, वो अलग टाइप से फ्लो करेगी। रीज़न क्या है? क्योंकि हिमालयन रिवर्स आर पेरेनियल, वो सारा साल पानी रिसीव करती है क्योंकि उनको ग्लेशियर से भी पानी मिल रहा है, उनको बारिश का भी पानी मिल रहा है। लेकिन जो पेनिनसुलर रिवर्स हैं वो सिर्फ किस पे डिपेंड रहती हैं हमारे, वेरी गुड, सिर्फ बरसात पे डिपेंड रहती है। अब जो फ्लो है वो इंक्रीज हो जाता है मॉनसून सीजन में, और जो regime of river of south India है वो किस, वो किससे कंट्रोल होता है, वो रेनफॉल से कंट्रोल होता है। अब जो डिस्चार्ज है वो क्या है, लाइक वॉल्यूम ऑफ वाटर का जो डिस्चार्ज है एक रिवर में, उसको मेज़र किससे किया जाता है, क्यूसेक्स। क्यूसेक्स का मतलब क्या होता है, क्यूबिक फीट पर सेकेंड या क्यूमैक्स यानी कि cubic metre per second. That is very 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 important कि रिवर का मेजरमेंट, रिवर रिजाइम का मेजरमेंट किससे होता है, क्यूसेक्स यानी कि क्यूबिक फीट पर सेकेंड या फिर क्यूमैक्स यानी कि क्यूबिक मीटर्स पर सेकेंड। अब गंगा का मिनिमम फ्लो जो है वो कब होता है, जनवरी से जून के पीरियड में। देखिए फ्लो कैसा है, मिनिमम है, ऐसा नहीं है ख़त्म हो रहा है। क्यों भाई, क्योंकि मानसून सीजन नहीं होता है। लेकिन लाइक अगस्त और सितंबर में मैक्सिमम फ्लो होता है इनका। और मैक्सिमम फ्लो का मतलब क्या है, लगभग 55,000 क्यूसेक्स में होता है और मिनिमम लगभग 1300 क्यूसेक्स। देखिए कितना डिफरेंस है। जब इनको बारिश से पानी नहीं मिल रहा होता है तब ये सिर्फ 1300 क्यूसेक्स है, मिलने के बाद that is 55,000 cusecs. Peninsular river की अगर हम बात करें तो नर्मदा का क्या है, बहुत ही लो वॉल्यूम ऑफ डिस्चार्ज होता है जनवरी से जुलाई तक, बट अगस्त में सडनली राइज करता है। लाइक मैक्सिमम फ्लो इनका 2300 क्यूसेक्स है और जबकि मिनिमम आप ये देखो 15 क्यूसेक्स तक है बस। अब एक्सटेंट ऑफ यूजेबिलिटी की बात करें तो पेरेनियल रिवर्स हैं जो थ्रू आउट वाटर लेके जाती हैं तो उस पर पूरा ईयर काम हो सकता है, लेकिन कुछ ऐसी रिवर हैं जो पूरा ईयर वाटर नहीं लेके जा सकती है तो उस पर पूरा ईयर काम नहीं हो सकता है। अब बहुत सारे सवाल हैं, बहुत सारे सवाल हमें क्या कहते हैं कि फ्लड क्यों आता है।
देखो, फ्लड आने का एक मेजर रीज़न क्या है कि किसी भी नदी का कोर्स चेंज हो जाना या फिर एक्सेसिव रेनफॉल हो जाना, जिसके लिए हमने डैम्स वगैरह बिल्ड नहीं कर रखी है ठीक से। तो एक मेजर रीज़न क्या है कि चीज़ों का मैनेजमेंट जो है वो प्रॉपर तरीके से नहीं है। उसके अलावा रिवर पॉल्यूट क्यों होती हैं, ये एक बढ़िया सा सवाल है। तो पॉल्यूट क्यों हो जाती हैं कि अगर जैसे बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ हैं उसका वेस्ट हम वहाँ पे डायरेक्ट डिस्चार्ज कर देते हैं, लोग बिल्कुल साबुन से मल मल के धो धो के नहा रहे हैं नदियों में, तो वहाँ से ये सारी चीज़ें होती हैं। सीवेज सिस्टम बिल्कुल डायरेक्टली लिंक होता है रिवर से। उसके अलावा एक चीज़ ये कहते हैं, जैसे पेनिनसुलर रिवर है उसको और जो पेरेनियल रिवर है उसको लिंक कर दो, उसके बीच में गड्ढा खोद के उसको मिला दो। बट क्या ये प्रैक्टिकली पॉसिबल है? आंसर इज़ नो, क्योंकि बीच में एरिया बहुत बड़ा है। और दूसरा चीज़, अगर आप नेचर से खिलवाड़ करोगे, नेचर से छेड़छाड़ करोगे, तो ऑब्वियस सी बात है इसका परिणाम भी क्या होगा, बुरा ही होगा। अब रिवर वाटर का मेंटेनेंस ठीक से क्यों नहीं है, या दिक्कतें क्या क्या है? एक तो सफिशिएंट क्वांटिटी हर जगह अवेलेबल नहीं होती, वाटर पोल्यूशन, मैनेजमेंट बहुत ख़राब है, लाइक एक जगह पे बाढ़ आई होती है, एक जगह पे सूखा पड़ा हुआ होता है, चैनल्स इवनली मेंटेन्ड नहीं है। सो, ये रिवर रिजाइम्स के अंदर ये बेसिकली छोटी छोटी सी चीज़ें आती हैं जिसके अंदर हम प्रॉब्लम्स और उसके जो सॉल्यूशन हो सकते हैं वो डिस्कस करते हैं। तो अगर आपको लगता है कि कुछ और सॉल्यूशन हो सकते हैं तो आप वो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए, और अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन या क्वेरी है तो वो भी आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं। I'll try to answer each and every query as soon as possible. So thank you so much. Meet you all in my next video.